Hey guys, CUET 2022 में Arts या फिर Humanities section के जो students है, जिनका target Humanities है, Arts के courses में admission लेना है, उनके लिए एक बहुत ज्यादा दुविधा करी हो गई है, कि ज्यादा तर बच्चे मुझे text कर रहे, DM कर रहे, कि भईया हमें books नहीं पता है, Arts के लिए कि कौन सा books ही होगा, या Arts का क्या pattern रहेगा, नहीं मैं आपको सारी चीजे ये वीडियो में बताऊंगा, ये वीडियो स्पेशली Arts वालों के लिए dedicated है, आप अगर commerce के हो, science के हो, तो भी आपके लिए वीडियो जादा beneficial हो सकती ही, क्योंकि आज की वीडियो में उनके बारे में भी थोड़ा सा books and materials suggest कर दूँगा last में, बट Arts व ये उतना ज्यादा फायदा, बाकी के चीजे आप कर ही देना सब्सक्राइब अगरा, ठीक है, अब देखो, बात आई है, Arts की तो Arts के बारे में मैं बता दूँग आपको, Arts के लिए यहाँ पर किरन Institute of Career Excellence वालों ने एक बुक निकाली है, जिसके बारे में मैं एक और वीडियो मैं बताया था आपको, लेकिन ये इस बुक को मैं अच्छे से आपको समझाता हूँ, लास्ट वीडियो में जब मैं ये वीडियो बनाई थी, Arts के उपर, Science के उपर, Commerce के उपर, सब सारे बुक को बताया थे, तो बहुत सारे स्टुडेंट ने बोला था, भया, मैं कंटेन ठी मैं इन से भी ज्यादा वक्त से देख रहा हूँ, अनलाईज कर रहा हूँ, तब मैं ये वीडियो आपके सामने ला रहा हूँ, ठीक है, ये एक बुक है, जो की किरन Institute of Career Excellence वालों ने निकाला है, इनकी ये जो बुक है, इस बुक को लेने के बाद, और अगर आप NCRT पढ़त मैं उल्टी आ रही होगी, बट स्टिल मैं आपको समझा दू, इस बुक में आपकी Section 1, A, Section 2 and Section 3, तीनों ही cover है, मतलब आप अगर Arts के student हो, तो भी आपकी General English इसमें ही आ जाएगी, और आपकी Section C, जो आपकी Quantitative Attitude, Reasoning, General Test, या फिर Current Affair, GKS Related, जो भी चीज़े होती है, वो भी इस बुक में cover है, and especially Arts वालों के लिए है ही, तो यहाँ पे जो Section 2 है, यह इस बुक में जो आपको मिलेगी Section 2, यह Completely Detailed में बताएगी है, इसमें आपको एक एक chapters देखने को मिलते हैं, मैं अभी आपके सामने इस बुक को खोलता हूँ, and खोलके बतायता हूँ, अगर आप English भी होगा, and Commerce का भी Same Situation है, उसमें भी आपको ऐसा ही मिलेगा, okay, तो यहाँ पे देखो, let's suppose, जैसे कि आप डोमेन में जाओगे, Arts वाले Section में, आपको एक डोमेन नाम का Content मिलेगा, यहाँ पे आपको सब कुछ दिया हुआ है, like History दिया हुआ है, History करके Content, मतलब Arts के Section में History है, Geography है, फिर आपकी Political Science है, फिर आपकी Economics है, तो सारी जितनी भी Topics है, Micro Economics, Macro Economics, सब कुछ कवर है, एक Arts डोमेन को कम्प्लीट करने के लिए जो भी चीज़े चाहिए होती है, सारी चीज़े इसमें कवर है इस Book में, लोगों में से बहुत लोग ऐसा मुझे Comment करते हो कि हमें एक ऐ सारे ही सेक्शन दे रखे है, जैसा कि मैंने कहा था, इसमें English भी दे रखी है, और इसमें General Test भी है, मतलब यह नहीं कि आप Humanities के लिए ले रहे हो, Arts के लिए इस Book को लोगे तो आपका Section 1 and Section C, जो Section 3 है, General Test वो छूट जागा, नहीं, इसमें तीनों ही सेक्शन कवर होंगे, यह Book, especially Humanities वालों के लिए, बट इसमें दोनों उपर के जो पहला और जो थर्ट सेक्शन है, वो भी कवर है, and Science के लिए अगर आप लेते हो, तो भी वो चीज मिलेगा, and आपको Commerce के लिए भी same चीज है, तो यह थी पूरी डीटेल में बात, अब आपको क्या करना है, नहीं करना ह It's up to you, जाओ जाके अगर आपको Book, Purchase करना है, तो प्लीज करो, and वीडियो अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब करना है, Thank you so much in this video, I love you guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाबाए, टाटा, link in the description below. झाल